हेलो एन वेलकम सभी का स्वागत है मैं अमित कुमार नंदन यानि एके नंदन और आपका नंदन सर एक प्रियास के इस यूटुब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं परचे की रवायतों के बाद बात आपके सफल होने की और सफलताओं के लिए मैं हमेशा कहता हूं लिए को अगर उठाके देखें कि कॉर्परेट बैंक चुकिए आप एक बैंकर होंगे तो कॉर्परेट की जो कारे शेली है वहां काम करने का तरीका है नीचे एक स्टाफ है जो सुबह से लेकर साम तक काम करता है और उपर जैसे जैसे पोस्ट भढ़ती चली जाती है उसका का काम कम होता है वो एनलाइज ज्यादा करता है एक एसी कमरी में बंद होता है तो फिजिकल वर्क के अधार पे तो एक मजदूर ज्यादा काम करता है जब किस कंपनी का CEO कम काम करता है लेकिन सैलरी का अंतर ये बता रहा होता है कि किसकी जरूरत ज्यादा है इसका आउटपुट ज़्यादा है और वो जो उपर क्या जो ऑनर है या कंपनी का CEO या उपर के पोस्ट वाले लोग हैं वो मज़दूर के respect में意 ज्यादा करते हैं तो अगर आप सफल होना चाहते हैं तो केबल मेहनत नहीं उसमें अपनी strategy दे बाई डे जोर नहीं होगी और strategy जब company ओ या corporate की भाषा में बात करें तो strategy के लिए आपको एक data देखना होता है कि क्या उस company का data है चाहाँ वो सेल के मामले में हो purchase के मामले में हो growth के मामले में हो और इस डेटा को analyze करके आप strategy ते करते हैं तो similar part आप अपने competition में भी इसको लागू कर सकते हैं आपके competition में जब मैं ये बात कह रहा होता हूँ तो आपको ये data या strategy analyze करने के लिए सबसे best तरीका है exam में previous year paper क्योंकि ये वही परिख्षा है जिसको देकर आपके पिछले साल कुछ लोगों ने एक job पाई है आप उसी job को पाने जा रहे हैं तो उसी job को जब पाना है तो जो अनुवख पिछले लोगों का रहा है जो data है जो paper है उसको आप अपनी strategy में सामिल करिए और वही आपको स्मार्ट तरीकें में लेकर जाएगा कि कितना पढ़ना है क्या पढ़ना है किस पर ज़्यादा focus होना है तो इसलिए ये सिरी चलाई है और banking में तो practice और previous paper का बड़ा ही महत्व है हर video में मैं ये बात कहता रहा हूं तो ये सिरी चलाई है bank exam के previous year paper की और इस series में मैं अभी बात कर रहा हूं RRB color 2023 का paper 23 में जो ये paper हुआ और अभी तक इसकी बहुत सारे series हो चुकी है इसमें आज हम discuss करेंगे वो paper जो 12 अगस्ट 2023 को सिफ्ट थर्ड में आया था तो पहली बार इस series में जो रहे हैं उनको ये बता दूँ कि already इसकी playlist बनी हुई है आप जाकर सभी video को देख सकते हैं और मैं बार बार ये दुराता हूं कि आप केवल video ना देखे पैन और paper के साथ इस video को देखें क्योंकि आपके लिए important है आपकी practice तो पैन और paper के साथ इस video के साथ जुड़िये और मैं चाहूंगा कि आप यहां सवाल जब आपके सामने आए तो आप video को pause करें सवाल बनाएं अगर आपसे सवाल बन जाता है तो अपने answer को मिलाएं और नहीं बनता तो video को फिर slow motion में करके देखिए कि कैसे मैंने बताया है और उसमें क्या doubt है बाकी comment box आपके लिए खूले रहते हैं comment box की जरूरत ही इसलिए है कि आप मुझे communicate कर पाए मैं पूरी कोशिश करूँगा जवाब देने के लिए और आप सवाल मेरे टेलिग्राम चैनल पर भी जाकर कर सकते हैं तो यह तो हो गई रवायत किसी भी वीडियो को शुरू करने की शुरुवाती परचे तो आज चलिए स्टार्ट करते हैं आज की सिरीज जिसमें हम बात कर रहे हैं आर आर भी कलर प्रीएस येर पेपर दो हजार तैस का पीपर जो बार अगरस दो हजार तैस को सिफ्ट थैड में हुआ था तो वीडियो लंबी नहीं बनाते हुए हमारी कोशिस होगी कि जल्दी सवाल बनाए और जिनको मेरे टेलिग्राम चैनल पर जुड़ना है वो नंदन सर रिजनिंग में जाएंग वहाँ जुड़ेंगे तो उपर पे आपको मैसेज का भी आइकोन है उसमें आप टच करेंगा तो आप मुझे मैसेज भी कर सकते हैं ठीक है तो और वहाँ ये पीडियो भी अबलेबल हो जाएगी कुछ दूरों में ततकाल आपके पास पहला सवाल है और किबल सवाल नहीं लगोषण जांग तो आप वीडियो को यहां पॉस करेंगे सवाल बनाएंगे और बित फाइव कोस्चन बनाएंगे क्योंकि कई बार कुश्चन बनाने के बाद भी आप यहां गलतियां करते हैं तो मैं चाहता हूं यह सीरी आपकी प्रेक्टिस के लिए है तो प्रेक्टिस में माइन्यूट से माइन्यूट चीजे भी आपसे जलत ना हूँ इसलिए कम्प्लीट पैक्टिस का पैकेज है तो यहाँ पर आपके पास यह सवाल है मैं एक मेट का टाइम देता हूँ आप ज्यादा भी पाउज कर सकते हैं कोई समस्या नहीं और इसको बनाएंगे और उसके क्राइम में जर रजए खिया लुट रजब आपसे जर आपसे और हूँ वाँ रखसेजल में में आपसे जलत देता हूँ वे बनाऑसे के ताहल में जरते हैं कि और नहीं हुआ नहीं है झाल झाल जाल थोड़ा स्पेस बना लें जाल थोड़ा स्पेस बना लें देखते हैं मेरे पास ये सवाल बना कि सात लोग हैं और उन सातों का जन्व अलग-अलग महीने में हैं यानि मन्थ बिस्ट पजल हैं और जैसे ही मन्थ बिस्ट पजल की बात आती है तो आपकी पहली ड्यूटी कहिए आपको उन महीनों के बारे में बात करनी होती है तो आपके लिए बात हुई है मार्च, अप्रिल, मे, जून, जुलाई, आउगस्ट, एन सेप्टेम्बर इसमें अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जब भी ऐसे सवाल होते हैं तो हमेशा यह बोला जाता है कि वो महीना कितने दिनों का है, 30 दिनों का है, 31 दिनों का तो हम बाद में जब सवाल पढ़ रहे होंगे उसमें उल्ज है उससे बहतर है कि पहले ही तैगर ले मार्च, 31 का है, अप्रिल मार्च, अप्रिल, माई, जुलाई, आउगस्ट और सेफ्टेंबर 30 का है, तो यह जिसके आगे डॉट लगा, वो 31 दिनों का महीना और बागी 30 का महीना है, चलिए अब सवाल की बात करें, तो वनली 3 परसन बॉर्ण बिफोर M तो यह बोला है कि M से पहले कितने लोग हैं तो 3, तो यह बात दो, लेकिन कोई भी उपर और कोई भी नीचे हो सकते हैं ऐसा करें, जो हम अक्सर कहते हैं कि बहुत ज़्यादा लंबा लैंग्विज है नहीं, हम स्पेस में 2 पार्ट ले लेते हैं M और V के बिजदो हम माल लेते हैं कि M के उपर V होता तो 2 के साथ V यहां होता और एक दूसरी संभावना भी अगर मैं ले लूँ साथ में तो मेरे लिए M के बाद 1, 2 के बाद V होता और यह दो संभावनाए चलेंगे P was born in a month having 30 days P 30 days वाले में है तो P यहां अपरिल में possible अगर यह दबा देखे रहे तो इधर नहीं देखेंगे P अपरिल में possible है P September में possible है तो अभी P was born having 30 days तो अभी अपरिल और September में possible है तो P आप अभी लिख सकते हैं कि P इन जगों पे 31 वाले में नहीं है और यहां तो M होई गया है इसकी किज़ों थी नहीं है तो मेरे लिए यहां भी यहां है तो September में हाँ full है June अपरिल में एक ही जगह बची है तो P यहां Two person between P and H तो P और H के बीज़ दो तो यहां यहां और H क्योंकि ऊपर जगह नहीं अब मैं यहां सोचता हूं कि P यहां और यहां यही दो बात लेके चला था P अगर यहां देता तो दो लोगों के बाद H की बात जगह नहीं बनती तो P definitely यहां होगा तो एक दो और H J was born immediately after N तो J N के तुरंत बाद है यानि लगातार दो लोग आएंगे किस डबे में लगातार दो की कोई जगह नहीं दिख रही तो यह तरीका wrong हो गया और N और J के नाम पर यह जगह बचेगी और एक नाम आपके पास बचा है S और आपका सवाल हो गया खतम तो यहां पर कोई time नहीं लगना था बहुत आसान सवाल था और इसके बेस पर आपके पास पहला सवाल बना तो हटा लेता हूँ और फिर सवाल पर बात कर लेते हैं N was born in which of the following month तो question number one का answer होगा N was born in August और August के लिए option देखना पड़ेगा एक मिट यहां से देख लेते हैं दुबारा तो पहले सवाल का answer था एक मिट N was born in August यानि option number D फिर अगर मैं दूसरे सवाल पर जाओ तो दूसरे सवाल की बात देखना परस्ट का answer था option number D फिर है how many person are born between V and H तो V और H के बीच तो V और H के बीच तीन लोगों का जन्म है तो यहां दूसरे सवाल का answer होगा question option number clear है इसके बेश पर और तीन सवाल है उसको भी एक जगा रख लेते हैं इसको भी जवाब में दे देते हैं I hope so दिख रहा होगा तीसरा सवाल था कि number of people born before S is same number of such same as a number after यानि कि S से पहले जितने लोग हुए तो S से पहले दो लोग हुए तो S से पहले दो लोग हुए तो H ऐसा person होगा जिसके बाद दो लोग हुए तो यहां H answer होगा यानि option number B third answer हो जाएगा B 4 among the following is the same यानि कि 4 एक जैसे है कोई एक अलग है तो जब ऐसे सवाल हो तो यह odd one out है और odd one out के नाम पर जादा तरह से सवालों में 30, 31 के महिनों की बात होती है तो P का महिना वो महिना है जिसमें 30 दिन है अप्रिल में है वी का महिना अगर देखा जाए तो यह 31 वाला है S 31 वाला है H July में 31 वाला महिना है 31 दिनों वाला महिना है और N August में है तो यह भी 31 दिनों वाला महिना है तो ओव्यस सी बात है कि P answer होगा यहनि option number A What is true regarding V V के regard में क्या-क्या बात सही रखी गई है तो यहाँ no one born before V यह बात तो सही है There is only one person born between V and S तो V और S के बीच एक लोग है यानि यह भी बात सही है अगर मैं फिर थे आऊं तो V was born after P यह बात गलत है क्योंकि V P से पहले है यहां after की बात कह रहा है तो गलत है तो option number A और B दोनों सही है तो इसके लिए आप answer देंगे option number E तो बहुत easy सवाल था I hope so आपसे बना भी होगा और जिनसे नहीं बना उनको समझ में आया होगा तो I hope so आप enjoy कर रहे हैं सीरीज को next सवाल पर चलते हैं और next सवाल भी आपके पास certain number of people और RRB कलरक में कोई ऐसा set नहीं गुजरा जिसमें certain number of people वाली sitting arrangement नहीं आ रही है यहीं इस पर practice करने की जुरूत है comment आवाल है बहुत tough नहीं आया है बहुत आसान है और इसके base पर भी 6-8-3 सवाल है तो तीनों सवाल आपके सामने ही है तो यह सवाल बनाना है और इसके base पराने वाले यह सवाल आपके सामने है तो जल्दी से answer दी डालिए फिर से आपको एक मेट के साथ सवालों में छोड़ जा रहा हूं तो यह सवालों में जापके सामने ही है झालों में जापके सामने ही है अज़िए अज़िए का लेवल बहुत टफ नहीं होता बस स्पीड की जरुवत ज्यादा होती है आप लर्निंग कर सकते हैं धीरे धीरे बट आप एक्जाम की त्यारी कर रहे हैं तो एड़ इंड आपके माइन में स्पीड होना चाहिए मैं हमेशा कहता हूँ जस्ट लाइक क्योंकि एक्जामपल से चीजे समझ में आती है मैं बाइक चलाने का एक्जामपल बहुत सिंपल और हर क्लास में लेता हूँ आप जब या कार चलाना नहीं जानते तो आपका पहला टार्गेट होता है उसे बैलेंस करना चलाना सीखना ब्रेक मारना एक्सलेटर का बैलेंस एबरिटिंग उस समय थ A कि उसके वाद आपको कोई नियम याद नहीं होता आप सो कहा हैं और सिंदाल्र लैर्निंगर का ही एक प्रोसेस है कि जब आप सीखना शुरू करते हैं तो आपके पास सवाल होते हैं क्यों कैसे क्या इसके लिए चलास है लेकिन आपके ऑपके एकजाम में जहाँती है speed के साथ चलती है और RRB तो speed के लिए ही जाना जाता है क्योंकि number of cut-off बहुत high है दिख़िए जाके और यह दिखाता है कि यह paper की जरूरत है इसलिए इस paper में सवाल बहुत easy होते हैं तो सवाल का level मत तैगरिए उस सवाल के साथ अपनी speed को देखे कि level easy तो है लेकिन आपने कितन certain number of persons sitting in the row facing north direction, कुछ लोग north square बैठे हैं, P sit third to the right of A, तो जब ये बात बोली गई कि A के right में third, तो बीच में हमने रखा दो, और P sit third to the right of A, simple line है, K sit to the immediate left of A, A के immediate left में K है, S sit third to the left of K, S, K, K left में third है, और third बोलने का मतलब बीच में दो कुर्सियां रखी हुई है, फिर बोला गया, S sit exactly in the middle of the row, अब कितने लोग हैं नहीं मालूम, लेकिन जितनी कुर्सियां इधर लगी, क्योंकि S एकदम बीच में है, तो जितनी इधर लगी, उतनी तो इधर लगेगी ही लगेगी, अगर बाद में इधर और बढ़ी, तो उधर भी बढ़ेगी, तो S is in the middle, ये बात आपको ध्यान रखनी है, तो इधर आपने अब तक 3, 4, 5, 6, 3, 3, 6, 7 कुर्सियां लगाएं, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, और 7 कुर्सियां आपने लगा दी, M sit second from one of the extreme end, अब पताने भी end में और कुर्सियां इधर लग जाएं, और कुर्सियां उधर लग जाएं, ये मालूम नहीं, तो M एक end से second पर भी तुमेंने ऐसा लिखा है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा, ये right से भी हो सकता है, एक point है, M right second है किसी एक end से, यानि M के left में एक कुर्सियां होगी, या right में कुर्सियां होगी, ये ध्यान रखना है, P sit exactly between M and K, तो B sit exactly between M and K, P sit exactly between M and K, अब M और K में कौन किधर है ये मालूम नहीं है, A sit fifth from one of the extreme end, और A, शुरुबात से 5 में पर तो नहीं हो सकता, ये बाट definite है, तो A sit fifth from one of the extreme end, A, एक end से 5 में नमबर पर है, यानि A के बाकी किनारे में 4 लोग बैठेंगे, और यहां 3 है तो एक 4 बना देते हैं तभी तो एक end से, यानि इस end से 1, 2, 3, 4, 5, और जैसे एक कुर्सी यहां लगाई, S को middle में होना है, तो S को middle में होने के नाम पर, आपको एक कुर्सी यहां भी लगानी पड़ेगी, तभी S middle में होगा, फिर ये बात आए गई कि अब line पक्के होगए, क्योंकि आप अब इधर कुर्सी नहीं जोर सकते हो, क्योंकि A इस ओर से 5 होना, यानि आप fix कर चुके हैं कि इधर आप कोई नहीं, तो अब इस है कि S बीच में है, तो इधर भी कोई नहीं है ती line तो fix हो गए, यह इसे fix हो गया, M को एक end से दूसरे पर होना है, इस end पर दूसरे पर तो P है, तो M definite इस end से होगा, M और K के बीच में B है, और यहां भी चार, तो B is exactly between M and K, तो सवाल के बल रीड आउट करने का है, जैसे जैसे language आते जाता है, वैसे उसे चीज़े put होती जाती है, और सवाल अपने आप में खत्म, इसलिए तो आरारभी का सवाल आसान माना जाता है, पहला सवाल है, अगर यह सवाल पूछ दिया जाए, तो सिंपल है, यह आपको बस गिन देना है, तो आप तीन, तीन, छेक, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदार, सोला, और सतरा, और आंसर हो जाएगा, सतरा ओफसर नमबर C, किलिर है, इसमें कोई डाउट है, what is the position of S with respect to B, S की position B के respect, तो B के right और बीच में एक, तो second to the right, second to the right, ओफसर नमबर A, how many persons sit to the right of P, P के right में कितने लोग हैं, तो दिख रहा है, एक ही लोग हैं, और answer is 1, तो 6 का answer होगा, ओफसर नमबर C, 7 का answer होगा option number A, और 8 का answer होगा option number B, बहुत इजी सवाल है, तो जल्दी से चलते हैं, अगले सवाल की और, और अगला सवाल ही आया, cellulism, मुफ्त के सवाल है, इसमें तो बहुत time देना बनता नहीं, फिर भी आपके पास सवाल है, आप एक लीजी और answer निकालिए, फिर मेरे साथ बात करेंगे, बस ज्यादा समय नहीं दूँगा, 10 सकेंद, अगर यहाँ देखें, तो इसको दो method से देखते हैं, जो एक मेरे student हैं, उन्होंने तो केबल देखा, और सवाल को जवाब देना सीख लिया है होगा, तो सम है, और यहाँ भी मैं इसको सम मानता हूँ, तो novel or lamp, तो novel or lamp, मेरे लिए सीरी टूट गई, इसलिए ये cancel, और no novel or lamp, तो novel or lamp के 20 तो कुछ बात ही नहीं, तो मेरे लिए तो reading, कि सम प्लस सम सीरी टूट गई, ये cancel, ये negative हो नहीं सकता, इसलिए answer के नाम पर आपका होगा, neither conclusion one or two, जिनको डाइगराम से देखना है, उनके लिए, ज्यादा तर स्ट्वेंट जो, उससे नहीं पढ़े हैं, वो डाइगराम से भी बनाते हैं, तो some novels are biography, और only a few biography are lamp, तो biography का कुछ हिस्सा, lamp नहीं भी है, कुछ है और कुछ नहीं भी है, तो some novel are lamp, novel और lamp के बीच कोई relation नहीं बता, अलग-अलग हैं, तो हम अपनी तरफ से कुछ बता नहीं सकते, no level are lamp, अच्छा एक बाट और हैं, यहाँ either होगा, sum plus no, either, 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 sorry, neither नहीं, either, तो conclusion दोनों individual लूप से wrong, दोनों के variable same, एक sum में दूसरा no में हो, either कहलाता है, जो मैं इस्ट्रेट नहीं को पता है, तो इसका answer होगा option number C, मैंने गलती से D लगा दिया था, हाँ, चलिए, तो यहाँ पर अगर आएं, तो यहाँ पर मैंने इस पर ध्यान नहीं दिया था, it's okay, come or no, तो novel और lamp या तो जुर जाएंगे, या अलग रहेंगे, कोई एक बात होगी, option number C is the right answer, चलिए, तो next अवाल पर चले, question number 10, जल्दी से answer देंगे, अगर बात करें, यह मेरे लिए सम है, सम और जेड बना है, तो सम प्लस ओल के केस में, सम वाला सही, बाकी सब गलत, फत्म, तो मेरे लिए, only conclusion one is right, option number A, जब answer देने की बारी आई, एक तरीका तो यह था, जो डाग्राम से बना रहे है, only a few card are sip, तो card का कुछ हिस्सा, sip है, और only a few है, तो यह भी माल लेना है, कि कुछ हिस्सा नहीं भी है, all sips are boat, तो जितने भी sip हैं, वो boat हैं, ऐसा, नहीं भी, बहुत सारे हिस्से हैं, और even, बहुत सारे हिस्सा, all boats are card तो नहीं हो सकता, दिख रहा है, और some cards are boat, तो some cards are boat, यह right है, और, यानि कि only conclusion, second is right, option number A, चलिए, नेक्स सवाल बचले, जल्दी से, फिर से, second row का सवाल होता है, cellulism में कोई समस्या ही नहीं होनी चाहिए, और bank student को तो कभी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जहाँ पजल कई बार धोखा देता है, में सवागे रहे में, पजल धोखा देने का मतलब time के रूप में धोगा देता है, नहीं बनने के रूप में नहीं, बट कई लोगों की समस्या है, तो वहाँ cellulism बहुत साथ देता है, चलिए ऐसे सवालों में जो दिक्कत नहीं होनी चाहिए, यह 100% accuracy के साथ बात करनी होगी, यहाँ पर आए तो sum plus all के case में, सभी sum वाले सही, बाकी सब गलत याद करने वाले लोग, जुनों ने मेरे method से पढ़ा है, पढ़ा और answer देखके खतम किया, क्या हाँ की, second सही होगा और option number B is right answer, reading किया और answer दिया, diagram से आएं, तो some chain are, or all pry are clutch, big tire are clutch, tire are clutch, तो no chain is clutch, तो chain or clutch, some chain are clutch, equipment, B क्यों लिख दिया, clutch, ठीक है, तो some chain is clutch, ऐसा नहीं है, जो यहाँ का हिस्सा clutch बना वो तो है, तो पहला गलत, और at least कुछ chain, कुछ chain, तो clutch बनेंगे ही, बनेंगे कि clutch का वो हिस्सा जो tire है, वो हर हाल में clutch है, इसलिए second is right, और second right वाले को लिए, हम option number B लगाएंगे, चलिए next सवाल बचले, और RRB कलर का patent सवाल, जिसमें बस आपकी reading capability, reading understanding, या यूँ कहें, clerical aptitude चेक करने की बात है, जल्दी से try करिए, फिर से 1 मिट देता हूँ, पढ़िए, और यह हिस्सा, प्रेक्टिस का हिस्सा है, अच्छा, meaningful word की बात हो रही है, ओके, तो यह तो पूरा ही करना पड़ेगा, इसमें कुछ नहीं है, इसमें कहा, if the position of first, and last alphabet of each word, यानि कि अगर यह मेरे लिए सब है, तो first यह है, और last alphabet यह है, आपसे बदल दें, यह बदलने के बाद ही और बीच वाले को ऐसे रखें, which among the following would be meaningful word, इन में से कौन एक meaningful, वो वर्ड बनाएगा, जिसका कोई अर्थ निकलता है, तो यह बनाते हैं यह साथ, कि अगर पल्टेंगे तो यह बस निकलेगा, यानि ए तो पक्का है, सब तो है, लेकिन आप मेरे पास A के अलावा, B और A तो पक्का है, यह मालूम है, सब को देखकर बस तो लग गया, तो मैं अब इसको और इसको तो आंसर नहीं दूँगा, A के साथ मुझे C को चेक करना है, और B को चेक करना है, तो D को नहीं चेक करना है, यह पक्का है, तो मुझे एक B को चेक करना है, D और E दोनों को नहीं चेक करना है, option numbers, अच्छा नहीं नहीं, B का मतलब है APL, और APL को मैं बदलूँगा, तो LPA, LPA, ऐसा कोई वर्ड नहीं, और DNA, DNA का मतलब है, A, N, D, और END मतलब और, तो C भी आंसर होगा, और मुझे चुनना है, तो common sense है, कि मैं बस और END, यानि कि मैं option number D लगा रहा होँगा, option number D के साथ मैं जाऊंगा, तो next सवाल आपके सामने है, फिर से जल्दी से आंसर दीजी, तो जब alphabetical की चर्चा हो रही है, तो alphabetical series का मतलब हम A से Z की बात कर रहा है, इसने कहा कि how many letters, कि इतने letters हैं, in the alphabetical series, alphabetical series में जब comparison करेंगे, between, किसके बीच बात हो रही है, तो third letter of the word, which is first from the left, तो left से पहला word यह है, और इसका third letter B है, which first from left, left से पहला word यह, और इसका third letter है B, and first letter of the word, which is first from right, तो right से पहला letter यह है, और इसका first letter है D, तो overall यह सवाल पूछना चाहता है, कि alphabet में B और D के बीच, यानि alphabet में लिखूंगा, तो B और D के बीच कितने letter होंगे, तो जबाब होगा A, option number A, और जबाब होगा 1, क्योंकि alphabet जब लिखते तो B और D के बीच C answer आता, और answer होगा तो option number A, कि B और D के बीच एक answer है, बहुत simple सवाल था, next सवाल पर चलते हैं, क्या क्या रहा है कि, इस फर्स्ट अल्फवेट ऑफ इच वर्ड इच चेंज तो नेक्स्ट अल्फवेट, कोई भी letter है, उसका पहला अल्फवेट है, उसको अल्फवेट में एक बढ़कर जोड़ना, यानि S है, तो T से लिख देंगे, अल्फवेटिकल ओर्डर में, यानि A से Z वाली गिंती में, पहला letter में एक letter बढ़कर, next alphabet, यानि S है तो इसके लिए T लिख देंगे, then how many words, अल्फवेट को कि बढ़कर चेंज करना, तो S के बाद T, तो एक ही वाली रहा, जबकि पूछरा कितने दो वाली यानि D के बाद अगर मैं जोड़ूँगा, तो D के बाद E हो जाएगा, और E और U, तो एक तो ये वाली है जहाँ दो हो जाएगे, पी के बाद C हो जाएगा, तो यहाँ नहीं होगा, A के बाद B, यहाँ भी नहीं होगा, और D के बाद E, तो यहाँ भी दो वाबे लोंगे, तो ऐसे कितने वर्ड होंगे, तो जब आब होगा दो वर्ड होंगे, और दो word के लिए option number B लगा देंगे चलिए, next सवाल पर चले I hope so कि आप इस सवालों की practice को enjoy कर रहे होंगे आप practice करें बहुत जरूरी है exam सामने है इसलिए वीडियो में बाते कम practice जादा होंगे तो bored नहीं होंगे I hope so practice को अगर आप कर रहे होंगे प्रैक्टिस को enjoy करें तो बहुत होने का सवाल ही नहीं पैदा होता चलिए next सवाल पर चलते हैं आपके पास सवाल है यह कह रहा है कि अगर इन वर्ड को अगर डिक्शनरी और में एरेंज कर दिया जाए तो ऑप्योस से कि डिक्शनरी कहता है कि सबसे पहले उस डिक्शनरी में alphabetically यह पहले नंबर पर आएगा यह दूसरे नंबर पर आएगा तीसरे नंबर पर यह दोनों लेटर आएंगे लेकिन यह दोनों में भी अगला लेटर होगा एम और एन तो यह तीसरे नंबर पर आएगा और यह चौथे नंबर पर आएगा और यह पांच में नंबर पर आएगा इतना करना ही नहीं था बट बोला गया मिडल में कौन है तो जब हमें एक दो और तीन की बात करें तो डीम यू और डीम यू के लिए आंसर होगा और और ऐसे सवाल पढ़ाने से ज्यादा प्रैक्टिस कराने की जुरत है तो जो मेरे स्टुएंट उनको मैंने पढ़ाया भी है और यहां आप प्र प्रैक्टिस की थी ऐसा नहीं है फिर भी थोड़ी से एक्जाम से पहले की प्रैक्टिस जो है ना वह ज्यादा कॉन्फिरेंस देती है तो इसलिए जो श्टुन मुझसे पढ़ जुकिन को पता है कि मैंने क्लास में कितनी प्रैक्टिस कराई है अब आप एक्जाम के समय की प्रैक्टिस कर रहे हैं इस सीरीज के साथ और यह सीरीज बनी रहेगी आपका प्यार बना रहना चाहिए नेक्स सवाल अभी भी उसी के बेस पर है और बहुत आसान सवाल होते हैं इसके लिए बस सेगेंडों का टाइम चाहिए एक एक सवाल एक मेट भी नहीं लगने चाहिए काई देश से इसने कहा if the second alphabet is change to next alphabet second alphabet को change करेंगे next alphabet से यानि कि जो तीन लेटर हैं तो उसमें alphabet में एक बढ़ जाएगा and last alphabet is change to the previous alphabet और last वाला जो है alphabet में पहले वाले से यहां पर आप सबों में calculate करने लगते हैं एक बात ध्यान दखिएगा कि alphabet में A, E, I, O, U ये पाँच वाविल हैं उन वाविल में आप एक जोड दीजिए या एक घटा दीजिए उसके आस पास कोई वाविल नहीं आता है alphabet में सारे वाविल अपने आप में बहुत दूर दूर हैं और A, E, I, O, U alphabet में कोई नंबर जोड देने या घटा देने से एक एक नंबर घटा देने और एक नंबर बढ़ा देने से अल्फ़वेट में वाविल नहीं आता कि इसमें कहा कि कौन सा ऐसा वर्ड है जो वाविल के बिना है तो जब मैं यहां घटा रहाँ तो यूपर मैं क्यों आपरेशन करूं यूपर कुछ भी करेंगे वाविल खत्म हो जाएगा मुझे बी पर देखना तो बी में माइनस वन करेंगे तो यह हो जाएगा और हमें पूछ राद बिना वाविल वाला पार्ट तो यह नहीं लिए देंगे मैं यहां पर आऊ तो मैं यूपर क्यों आपरेट करूं यूपर माइनस करने का मतलब टी आजाएगा तो वैसे खत्म हो जाएगा एम मी प्लस वन करेंगे तो एम के बाद 13 तो यहां एन और यह हो जाएगा विनावाविल क्योंकि अगर मैं कंप्लीट करूं एन और यू के लिए वी और विना वाविल वाला ये पाइट तो होगा ही होगा ठीक है यहाँ पर आए तो यहाँ पर मेरे लिए माइनस वन और आर अठारा अठारा में माइनस वन करेंगे तो 16, 17, Q और यहाँ A बदल जाएगा और A बदल कर हो जाएगा B और यह भी मेरे लिए एक ऐसा जो बिना वाविल का है इसमें अगर बात करूँ तो A अपने आप में वाविल रहेगा यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो N में पलस 1 करेंगे तो 14 पलस 1 O और यह भी कैंसल तो मेरे आपके पास यह दो ऐसे वर्ड हैं जो बिना वाविल के होंगे और आंसर हो जाएगा ऑपसर नंबर B क्लिर है और नेक्स सवाल आपके पास फिर से पजलनुमा सवाल है 17 से 19 सवाल आये थे तो तीनों सवाल आपके सामने ही रखे हैं I hope so आप जल्दी से जबाब देंगे तो करता है देखते हैं बनाने के लिए यहां अगर बात करें तो यहां सवाल है कि अलग-अलग मार्क्स कमपेरिजन वाले सवाल हैं बहुत हीजी सवाल होते हैं आपको पता है सबसे आसान सवाल अगर मैं पजल में मानता हूं तो कमपेरिजन वाला सवाल ही है और यह वही सवाल है यहां बोला गया कि six students got different marks in test and no two girls got same marks, सबको अलग-अलग marks आये हैं, तो छे लोगों की जगह बना ली जिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छे, ठीक है भई? F got fewer marks than only two girls, F के marks cable दो लोगों से कम है, तो cable दो लोगों से कम, मैंने हमेशा कहा कि only decide your position, और F cable दो लोगों से कम है, तो आपको F के उपर दो ही लोग रखने हैं, अगर आपने इस से नीचे रख दिया, तो F तीन लोगों से हो जाएगा, और नीचे ले जाएगे तो चार लोगो से कम है, तो F केबल दो लोगों से कम है, तो नीचे से उपर से तीसरे नमबर पर, he got more marks than E, तो D को E से ज़्यादा marks आते हैं, पट fewer marks than A, लेकिन A से कम marks आते हैं, तो जिसको ज़्यादा आते हैं, मैं हमेशा कहता हूँ, उपर लिखिए, जिसको कम आता है नीचे, तो D got more marks than E E से ज़्यादा बट A से कम, who, who अपने लिए बगल वाले के लिए आता है, तो A did not get the highest marks, A के marks highest नहीं है, यानि यहाँ A नहीं होगा, A की उपर कोई नहीं कोई होगा, पता नहीं कौन होगा, देखेंगे, P got fewer marks than C, B के marks C से कम आते हैं और B के marks, इसको यहाँ लिखते हैं, थोड़ा से space बना देते हैं, P got fewer marks than C, B के marks C से कम है, F got more marks than B, F के marks B से ज़्यादा है, F B से ज्यादा है, कितने ज्यादा यह नहीं मालूं, बस ज्यादा है, P get more marks than E P ke marks E से जादा है P got more marks than B और D ke marks P से जादा है D get more marks than B C got more marks than F C ke marks F से जादा है C get more marks than F C ke marks F से जादा है The second highest scorer is 24 4 and the third lowest तो lowest का उन नीचे से गिनेंगे 18 marks के साथ है सवाल खतम और सवाल खतम तो आपको दुबारा सवाल पर जाना ही नहीं है क्योंकि सवाल की सारी बाते आपने हल लिख लिए उसको side करते हैं मेरे पास अगर सवाल इतना ही होता तो common सा term की D के उपर A चाहिए D के उपर A चाहिए और D के नीचे E चाहिए तो D के नीचे E आ गया यनि काईदे से आपकी ये जरुवतें complete हो गई यहां आए तो C already यहां और यहां है तो C B से जादा वो already यहां भी है तो ये C का होना ना होना कोई matter नहीं करता एक line और थे कि A सबसे top पर नहीं है तो अभी अगर मैं diagram में देखूं तो मेरे लिए E अपने उपर E अपने उपर 1, 2, 3, 4, 5 5 लोगों का ख्याल तो रखेगा इन 5 की कुरसियां तो छोड़ेगा ही तो 1, 2, 3, 4, 5 छोड़ने के बाद E यहां यही बात B के लिए कि अपने उपर 4 लोगों की जगा छोड़ेगा तो B यहां होगा और E और B आपने put कर लिया जब बात आएगी top की तो top के नाम पर या तो C बढ़ा होगा या तो E क्योंकि हर कोई इससे बढ़ा कोई निकोई है तो या तो A बढ़ा होगा या C जबकि A बढ़ा होने से मना कर चुका है तो पूरे समस्व जितने लोग है उसमें C ही एक ऐसा परसन है जहां सटिस्पाई होगा C सबसे बढ़ा होगा अब अगर बात करें तो F की position fix है और F के उपर C चाहिए था well and good B के उपर मुझे D और A चाहिए B के उपर D और A चाहिए तो B के उपर D और A के नाम पर यही एक जगह बनती है तो D और A P के उपर D और A यह मेरे लिए डागराम बन गया और जैसे डागराम बन गया आपके पास इसके base के सवाल भी बन गए कुछ है ही नहीं सवालों में यही सवाल था आपके पास तो यहाँ आपके पास पहला सवाल है who gets fourth highest तो highest गिनेंगे तो ऊपर से गिनेंगे तो पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा fourth highest person is D option number D ही answer है what would be the position marks of F F की संभावनाएं क्या है marks नहीं पूछ रहा what would be the possible marks of F तो obvious है F के marks D से अधिक और 18 से अधिक और 24 से कम तो 18 से अधिक और 24 से कम 18 से अधिक और 24 से कम तो दिये गए option में 23 है ऐसा है जो 18 से अधिक और 23 से 24 से कम हो सकता है तो यह answer यह देंगे how many girls got marks between A and B तो A और B के बीच कितने लोगों के marks है तो आपका जवाब होगा दो लोगों के marks है और option number D is the right answer बहुत simplest सवाल और यसा तो हर बार मैं कहता रह रहा हूँ कि भई RRB है तो speed की बात करिए तो सवाल आसानी होगे क्योंकि जरा भी completed होगा तो speed की बात कैसे करेंगे और RRB color है तो definitely speed की बात करेंगे नेक्स सवाल अरे यह सवाल तो मुझे ही बनाना पड़ेगा मैं समझा देता हूँ यह meaningful word वाला सवाल RRB का patent सा सवाल है हर exam में आता है आप previous year की अगर यह series भी follow कर रहे होंगे तो हर series में आपको ऐसा एक सवाल मिलेगा यह कहता है कि अगर यह word दिया गया तो इसका second, third, fourth और sixth letter चुनिए तो second letter आपने चुना I third letter आपके लिए है R fourth letter है आपके लिए E और fifth letter है 4, 2, 6, T इन word से बोला गया अगर कोई meaningful 4 letter का word बने इनसे कोई एक meaningful word बने तो जो letter बनेगा उसका पहला letter answer देंगे left से, क्या पता एक ही बने तो answer ऐसा होगा, सूचेंगे अगर कोई word ही आपके दिमाग में नहीं आरा, नहीं बन रहा तो answer Y दीजिए और आपको लगता है कि नहीं एक से ज़्यादा word बन रहा है तो answer X दे दीजिए तो अगर इन 4 letter से बनाने की बात आने लग जाए तो एक तो मेरे mind में बहिए, चुकि मैं examiner exam की तयारी करा रहा हूँ और SSE के जब exam की बात आती है तो SSE के exam में आप पढ़ते होंगे tier 1, tier 2 ऐसे ही पढ़ते होंगे तो यह word देखके tier तो मेरे mind में चली रहा है इसको देखकर अगर मैं बात करूं तो tier तो चली रहा है P-I-E-R tier का मतलब होता अस्तर layer, level इसलिए कहते हैं level 1, level 2 या tier 1, tier 2 तो एक word तो यह आया और दूसरा word मेरे लिए tier आया tier दो word तो ऐसे ही हो गए तो जवाब तो मैं यहाँ देदूंगा ऐसे ही तो यहाँ पर दो word गरने कहा एक से अधिक word बनने है तो answer दो word तो मेरे mind में आ गए अगर एक और बात की बात करें तो एक word और मेरे mind में आ रहा है यह भी एक word बनता है right इसका मतलब होता है कि धार्मी का अनुस्थान पूजा पार्ट या religious type का कोई आयोजन है तो वो word कहते हैं तो खेर यह नहीं भी भातलों को याद होता है it's okay और यह मुझे याद इसलिए है कि अभी अभी जब राम मंदिर का मुझे भी वर्ड नहीं आता था भई अनस्थी राम मंदिर का जब उद्गाटन हुआ तो पेपर में दा हिंदू की हेड्लाइन में यह वर्ड था तो आज मेरे काम आया इसलिए कहता हूं कई बार बाहर की चीज़ें पढ़ती रहनी और फिर से नेक्स सवाल है और फ्लोर पजल का तो बहुत आसान होंगे जल्दी से बना डालते हैं फिर से एक मिट का समय आपको दे रहा हूँ से लोग का समय आपको दे खिूझ से लोग Dal ओ ओ कि से अल्म अ झाल अच्छा अगर आपने सवाल बना लिया होगा तो किवल सवाल ही नहीं बनाना है जैसे की बात हमारी चली है तो इसके बेस पर आपको ये पांस सवाल भी बनाने है ठीक है तो आप इसे पाउस करके इसके पांस सवाल भी बनाईए ये मैंने आपको दिखाना बूलिया था कोई बात नहीं जल्दी से सवाल क्या कहता है और इससे आपको रियालिटी पता चलते हैं कि कई बार बच्चे मौक लगा के आते हैं आपको मौक डराये नहीं जैसे मौक में कभी आप डर रहे होंगे प्रिवियस यह से टफ है कोई बात नहीं आपको देना मौक भी है बिना मौक की एक्जाम नहीं होगा क्योंकि आपने प्रिवियस यह पर बहुत कम मिलते हैं और मैं हमेटा खेता हूँ कि सब्ता में ध conf पांच पे टेस्ट और लगाने हैं लेकिन माउग से डरना नहीं है क्योंकि प्रिविएस पपर अगर पता होता है तो आपको पता चल जाता है कि यह मौक आपके लेवल से या प्रिवियस एर पेपर के लेवल से उपर है, कम है, इसलिए जरूर रही है, इसलिए जरूर रही है, यहाँ देखें, तो बोला गए कि छह लोग हैं और डिफरेंट फ्लोर पे रहते हैं, कितने तो तीन डिफरेंट फ्लोर पर, but not necessarily हैं सेम ओडर, तो तीन फ्लोर की बात आ रही है, तो फर्स्ट फ्लोर, सेकेंड फ्लोर और थर्ड फ्लोर, यही लिखना है, लेकिन छे लोग हैं, यह फ्लोर के अलावा फ्लैट की भी बात कर रहा है, और बोला गया कि there are two फ्लैट on each फ्लोर, फ्लैट वन एंड फ्लैट टू फ्लैट वन वही है, कहानियां रहती है, लास्ट पर रहा है फ्लैट वन इस वेस्ट फ्लैट टू, तो यह फ्लैट वन है, और यह फ्लैट टू है, और इन कहानियों से बचिये, खतम, जैसे आपके पास एंडागराम बना, तो अब आपके पास सवाल शुरू होता है, कि E lives on floor number two, तो floor की बात होगी, तो हम ऐसे गिनेंगे, फ्लैट की बात होगी, तो इसकी बात करेंगे, and lives above sea, तो E floor number two पर है, क्या पता E यहाँ हो, और तुरंत आपके पास एक दूसरी संभावना है, कि आप तुरंत मुझसे objection करें, सर second floor पर ही रहना है, तो second floor पर तो second number flat पर ही रह of C, यहीं कि C first floor पर है, but not in the same flat, यानि कि अगर E यहाँ है, तो C यहाँ, क्योंकि उनका flat same नहीं है, और E यहाँ, तो एक C यहाँ, यही दो possibility होगी, A lives above B, and both lives in same flat, तो यह बात अब बहुत तरीके होंगे, A, B, A, B, यहाँ, यहाँ, तो अब आप पचास और नहीं लिख सकते, तो A lives above B, कितने above नहीं मालूम, और same flat में है, तो डबा बना देते हैं, कि यह डबा है, flat, first में या second में होगा, देखेंगे, F lives one of the floor above C, तो F, E से किसी floor पर है, और यह भी बोला गया, in different flat, यहीं कि अगर F इधर, तो C इधर, अगर F उधर, तो C इधर, यानि यह विवस्था पलट सकते हैं, लेकिन यह diagonally ही रहेंगे, यह नहीं होगा कि F और C, एक ही हो रहेंगे, ध्यान रखना है, F lives one of the floor below A, but not in the same as C, तो D, A से नीचे ही है, लेकिन D के मामले में यह भी बोला गया, कि D और C का flat एक floor में नहीं है, और floor को हम डब्बे में रखते हैं, तो cross लगा दिया कि नहीं होगा, यहनि एक इस टाइप के vertical arrangement में नहीं होगा, F lives west of A, F definitely A के west में है, तो एक ही floor पर होगा, पच सवाल खतम, क्योंकि A को अपने नीचे, B का भी ख्याल लखना है, A को अपने नीचे, D का भी ख्याल लखना है, तो obvious है, अगर मैं आऊं और D, C वाले floor में नहीं है, D, C वाले में नहीं है, तो D अगर C वाले में नहीं है, तो D, C वाले में नहीं है, और D के ओपर A होगा, तो D definitely यहाँ होगा E, C वाले में नहीं और D के उपर A होगा तो A किसी में कहीं होगा अच्छा A यहाँ भी हो सकता है ओके नहीं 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 एक मेंट और भी possibility है चले इसकी बात करें F और A F और A एक ही जगह है F और A जिसमें F is west of A बाकी floor में कोई जगह ही नहीं है तो A यहाँ रखा A और B एक ही डबे में होने चाहिए A और B एक ही डबे में होने चाहिए तो D यहाँ और D यहाँ और फिर एक line थी कि F C के अलग वाले में होना चाहिए यहाँ F C के सेम वाले में है ती और सी का भी सेम हो गया है तो ये दोनों ही मामलों से गलत एफ और सी अलग अलग डी और सी एक फ्लैट में नहीं तो ये आपके लिए सवाल खत्म बहुत एजी सवाल था और इसके उपर कितने सवाल थे ये भी देख लेते हैं भाई ये तो पांच सवालों के साथ था सोचिए कि कितने आसान सवाल दिये गए आपको इसके बेस पर के पांच सवाल भी देख लेते हैं पहला सवाल है कि which of the following pair is correct कौन सा correct है किसके बारे में डी के बारे में तो डी के बारे में अगर मैं बात कुनों तो फ्लैट वन और फ्लोर वन तो फ्लैट और फ्लोर दोनों ही वन है इसलिए option number C is a right answer ठीक है 22 है which of the following statement is correct कौन सा कथन सही है तो E list flat number 2 नहीं भई वो flat number 1 में है E list flat number 1 flat number 1 कहां flat number 2 है इसलिए गलत E list above F तो D F से उपर होई नहीं सकता वो तो नीचे दिख रहा है P list top floor गलत है तो पांचमा ही answer है पढ़ना ही क्या है if position of F and C change यानि कि एक नहीं बात आई कि अगर ऐसा हो कि C की जगा F और F की जगा C हो ऐसा आ जाए who will be living immediately above F तो F जब यहां जाएगा तो इससे उपर कौन होगा तो जवाब होगा P और answer होगा option number D for Delhi ठीक है चलिए तो 23 का answer होगा आपके पास D who among the following lives on top floor तो top floor के नाम पर F और A और A option number D लगाएंगे who lives flat number 2 flat number 2 on second floor B और B के लिए option number 2 I hope so कि बहुत आसान है और आप इस सीरीज को enjoy कर रहे होंगे और अगले सवाल पे भी चले और अगला सवाल भी आपके पास फिर से sitting arrangement का ही है तो सवाल पजल के रूप में है जल्दी जल्दी बनाएंगे बहुत आसान सवाल है इस सीरीज के बाद मैं PO की भी सीरीज लाँगा तो फिर level भी बदलता हुआ हम देखेंगे और एक learning के लिए आसान से टफ जाना बहुत entertainment होता है ठर नहीं लगता क्योंकि इससे आप practice करके बहुत कुछ सीख चुके होते हैं अच्छा इसके बेस पर पास सवाल भी होंगे ये रहा वो पास सवाल तो आपको दोनों सवाल फिर से बनाने हैं साइड हो जाता हूँ आपके सपास स्कीन के और अब आप इससे बनाईए है हिंदी कट रही है झाल है है झाल कि अधिया हुप स्वाप बना चुके होंगे करने के लिए थोड़ा स्पेस ले लेते हैं कि यहां बोला गया एट पर्सन सिटिंग इन रो अच्छा इन रो नहीं सिटिंग इन टू रो अच्छा पैरलल लो वाला सवाल है इच रो वन एंड रो टू इच पर्सन इन रो वन फिसिंग साउथ यह निकि ऐसा कि एक दो तीन चार उसे करर मिले लेता हूँ एक दो तीन चार और यह साउथ की और फिस करके बैठे हैं तो एक दो तीन चार और यह नॉर्थ की और तो यह रो वन है और यह रो टू है आउच पर्सन दो फार अनदर रो वस्ट फिसिंग तृष्ट नॉर्थ की तुवर्थ नाॉर्थ क्यांटिन नीचे में क्यों आर एस्टी यह बात करनी है और जी एच आई जे तो जी एच आई जे अपने आप में उपर की और हैं यह तो हो गए इन्फरमेशन चलिए only one person sitting between J and I who is तो I is sitting immediate left I is sitting left of J I और J के बीच एक लोग है और I J के left में है और I J का मामला south की ओर है तो left आपके लिए J की कुरसी के बाद I यहाँ I और J के बीच एक और I J के left में है जब south की ओर होगा तो left का मतलब this side ठीक है यानि कि तीन कुरसीयां तो यहाँ definite है अब एक कुरसी यहाँ लगेगी या यहाँ लगेगी अगर आप दो डाइगराम बनाते हैं तो मर्जी है आपकी मान लिजिए कि आप J, I ऐसे लिख दें और एक कुरसी आपने यहाँ लगा ली है तो एक कुरसी यहाँ लग सकती है यही दो बाते होंगी पर J और I क्योंकि चार ही कुरसी लगनी है तो J और I एक कुरसी इधर लग गई होगी या एक कुरसी यहाँ लग गई होगी S is facing immediate never of both J and I तो S, J और I दोनों के बगल में face करता है तो S तो यहाँ होगा यह बात तैय होगी T is not immediate never of S तो T यहाँ नहीं है और T यहाँ नहीं है तो यह बात मुझे लगने ही की उज़रत है T अगर S के परोस मेंने यह कुरसी यहाँ क्योंकि कहीं तो बिठाएंगे ही फिर बोला गया only one person is sitting between Q and R Q और R के बीच एक definitely है कि Q और R यहीं होगा Q और R के बीच एक Q और R यहीं होगा इसे मुझे दिखना भी नहीं है Q और R के बीच नहीं भी बोलता है तब भी यहीं होता who is यह बात हुई कि R is not missing I R I के सामने नहीं तो R यहाँ और Q और R R यहाँ नहीं तो R यहाँ और Q यहाँ ठीक है R is not missing I ठीक है अब मेरे लिए बोला गया H is not sitting right of G H is not sitting right of G तो obvious है कि मेरे पास H और G यहाँ रखना पड़ेगा और अगर मैंने H यहाँ रखा और G यहाँ रखा तो गड़बर H is sitting not right of G तो H is sitting left of G तो H is sitting left of G H is sitting left of G ठीक है भाई One of the immediate never of J facing T यह का जो परोसी है उसको T को face करना पड़ेगा J का परोसी G और वो यहाँ T को face नहीं कर पाएगा यानि यह तरीका wrong और J का परोसी SG और वो किसको face कर रहा है T तो दो possibility बनाई और एक possibility आपके सामने बनकर तयार और यह सवाल का जवाब आपके पास ready है बहुत easy सवाल था कुछ करने लाइक नहीं था इसके base पर इसके base पर पास सवाल बनाते हैं Who is sitting immediate left of S तो S के immediate left में R second और second option number B Who is sitting extreme end of the row 1 तो G और I G और I के नाम पर option number E Who is sitting immediate left of the person facing S तो S को face करता है H और H के left में है I option number C Who is sitting extreme end of the row 2 row 2 में T और Q और T और Q के नाम पर option number E 29 का option number E If all the person made in alphabetical order यानि सभी लोगों को उनके alphabetical order में arrange करेंगे तो How many people remain the same position कितने लोग अपनी जगह पर बने रहेंगे इस बात का जवाब देखने के लिए अगर मैं यहाँ देखूँ तो यहाँ पर Q, R, S, P अच्छा कैसे बिठाएगा है alphabetical order from left end ओके तो अगर left end से बिठाएँगे यहाँ Q, R, S, T और यहाँ पर होगा G, H, I के left इधर चलेगा तो सेम अपनी जगह पर S, R, और H तो कुल मिलाकर तीन लोग होंगे तो option number B इज़राइड डालता बहुत simple सवाल था तो चलते हैं next सवाल पर next सवाल है आपके पास odd one out का सवाल है और इसमें कुछ भी नहीं करना होता बहुत simple सवाल होते हैं बस आपको letter की position से बात करनी होती है बनाएए पहले यहां पर बोलेंगे तो यहां पर आएगा position आपने याद की होगी 12, 11, 13 और 10 तो मेरे लिए 12 और 11 यानि minus 1 हर एक के पहले set को पहले देखिए तो यह minus 1 क्योंकि यह 6 और 5 यह 15 और 14 minus 1 19 और 18 तो minus 1 18 और 17 minus 1 तो पहले set में minus 1 अगला है K और M 11, 13 यानि की alphabetical order के अनुसार तो यह set कहलाता है plus 2, E और G plus 2 N और P तो 14 और 16 plus 2, 18, 20 17 और 20 यहीं गरबढ़ है क्योंकि Q 17 और 20 यानि कि इसके 20 तीन का difference है option number E answer चली, next सवाल पर चलें coding decoding का सवाल है तो यह सवाल तो आप आराम से बना सकते हैं C, H, E तो अलग से क्यों लिखे हैं हाँ यहीं से देखते हैं बदाए बहुत आसान वाला है यह आसान वाला है यह ससी टाइप सवाल है आगया बैंक में अलग बात है क्योंकि मुझे यहां से यह पकड़ में आया कि double F है और यहां double X है also कोई position की बात पहले देखते हैं कि 3 के लिए 1 या 8 के लिए तो इसमें कोई logic नहीं दिख रही है मुझे पहले ही दिख गया क्योंकि मुझे जैसे ही मैं 3 के लिए A देख रहा हूं और sufficient में letter common क्या है तो T P की जगह Z है यहां भी T की जगह Z है तो मेरे लिए और भी चीज़ें आई कि concurrent में T की code को अगर मैं Z मानू तो मेरे इस option में भी Z है यहां Z है यहां Z है तो letter की position की A के लिए C के लिए A H के लिए G, A के लिए Y ऐसा तो मैं उसी तरीके से अगर concurrence की बात करूँ तो C का code यहां से ले लूँगा A और sub में A है फिर में ले U और U का code मैं sufficient से लूँ तो U का code उसकी position पे B और वो B sub में है फिर अगला है मेरे पास R और R मेरे पास कहा दिख रहा chapter में R और R के लिए W के लिए मैं आ जाओंगा sufficient के इस E पर और E के लिए L और L मेरे लिए दोनों में है अगला letter है N और N के लिए मैं आओंगा T code बनेगा तो N के लिए D और N के लिए D यहां दोनों में है अगली बार अगर मैं आओं तो अगर मैं यहां देख रहा हूं L और D तो मुझे code ढूनना ही नहीं चाहिए था फिर भी अगर last में T और S है तो T के लिए अगर देखूं तो Z और T के लिए Z यहां नहीं है और S S के लिए N तो यह letter अपनी position पे code कर रहा है बहुत आसान वाला logic आमतर पर banking में ऐसे logic नहीं दिखते हैं कि SSE के logic में मानता हूं alpha numeric series बहुत easiest one सवाल I hope so कि जल्दी जल्दी बनाएंगे आप तो कि video लंबी नहीं बनाना चाहता आप और ज़्यादा सवाल बचे भी नहीं है यह मैं ही बना देता हूं How many such symbols are there हमें निकालना है कितने symbol है immediately preceded by an even number and immediately followed by odd number तो यहीं सवाल है हमें एक symbol की बात करनी है जो even or odd number के बीच धून रहा है अच्छे यहां एक और बात ध्यान दखेंगे यहां और है तो मैं ऐसा नहीं धूनूँगा end होता तो धूनता यह देखे यह मुस्से भी गलती हो रही थी how many such symbol are there which is immediately preceded by यहनि कि symbol के पहले even number हो या या symbol के बाद odd number हो तो मुझे ऐसा धूनना है और end नहीं तो मुझे even number symbol तो even number और symbol अगर देखें कि पहले even number और फिस symbol तो even number और symbol के नाम पर मुझे पहला लेटर तो यह दिखा 4 और add the rate of even number और symbol तो यहाँ दो तो मुझे यही दिख गए ठीक है और फिर odd symbol के बाद odd symbol के बाद odd और symbol के बाद odd number के नाम पर मुझे यह दिखा तो मेरे पास कुल ऐसे कितने हैं तो answer होगा 3 option number C यहाँ अगर end होता तो मैं सवाल ही गलत कर देता ध्यान रखिएगा क्योंकि मैं भी उसको end पढ़ गया पहले बाद में ध्यान आया और तो इसलिए answer होगा option number C series कुछ नहीं करना है L V तो आप position में L और V के बीच देखिए तो यहाँ 3 है और L की position से 4 बढ़कर जो भी आप कहिए V के बाद 4 आपके लिए 3 और 3 के नाम पर यह 3 option कट जाएंगे I hope so यह clear है अगली बार देखें तो यहाँ पर मेरे लिए 2 के बाद W 2 के बाद W में भी वही 3 का gap W के बाद $ और $ के बाद EUR, EUR के बाद Copyright और option number D is the right answer फुरा answer निकालने के जिए उतनी इस बस आपके इस पीड़ा तो रिस्क लेते हैं ना वरना आराम आराम से चलने वाले लोग तो स्लोई रहते हैं रेस में तो नहीं जीत पाते हैं भले ही लाइफ में चल रहे होते हैं यह बोला गया कि जब पूरी सिंख़़ा पलट दी गई तो एक और बात कि कुछ लोगों ने कॉमेंट में सवाल पूछा था कि सर ऐसा क्यों करते हैं मैं अगर हिंदी में बोलूं कि लेफ्ट से दसवें कहीं भी गया होंगा उसके राइट में चौथे तो आगे ही बढ़ेंगे न तो यह तरह है कि आपोजिट के नाम पर जोड़ेंगे और जिससे स्चुडवात करते हैं रिजल्ट उससे आता है लेफ्ट से आएंगे तो लेफ्ट से ही बढ़ेंगे ज्यान रखेंगे तो चुकी बात आई कि लेफ्ट से 10 में के राइट के 14 में तो लेफ्ट से 14 में ऐसा गिनना था लेकिन इसने बोला कि सिरीज ही पलेट गई है तो सिरीज को मैं उल्टा गिनूंगा और आपके पास स्क्रीन होता इसलिए गिनते वक कई बार कन्फिजन होती है तो आप पैन और पेपर पर चार क्या सेट बनाई है क्यों और तीन और एक चार एड़ रेट ऑफ और मुझे गिनना 14 तो चार तिया बारह तो दो गिनेंगे तो चार और पांच पांच इस राइट आंसर ऑप्सिन नमबर ए अब बोलेंगे उधर से क्योंगे ना तो श्रीज पल्टी हुई थी यह ध्यान दखियेगा नेक्स सवाल हाँ प्राइम नमबर रिस्पेक्टिवल प्राइम नमबर रिस्पेक्टिवल प्राइम नमबर ठीक है भाई सिम्बॉल लेटर और प्राइम नमबर सिम्बॉल लेटर और प्राइम नमबर सिम्बॉल लेटर सिम्बॉल और लेटर की बात करें पहले सिम्बॉल लेटर और प्राइम नमबर एक तो यह मिला मुझे सिम्बॉल लेटर प्राइम नमबर नहीं है तो मिला यानि ऑफसे नंबर इस राइट आंसर चलिए नेक्स सवाल पर चलें बहुत इजी सवाल है कि कौन सा बना रहे थे भी यह हो गया यह भी हो गया यह भी हो गया हाँ यह बना रहे थे सम संख्या और विसम संख्याओं के बीच के योग का पुन अंतर तो जितने भी सम नंबर हैं उसको जोड़ लिए तो चार दो चार चार है सम संख्याओं के नाम पर आप यही कह रहे होंगे चार दो चार चार और चै यह सम संख्याओं और तो मतलब इवेन नंबर और नंबर की अगर मैं बात करूं और नंबर की शुरुवात यहां से है एक पांच तीन साथ और पांच एक पांच तीन साथ और पांच खतम और इसके बीच का डिफरेंस निकालना है या तो पूरा जोड़िए या यूही घटा लिए कि घटेगा तो यह कैंसल हो गया यहां पर मेरे पास चार दो चै तो यहां से मेरे पास एक बच गया यहां यब माइनस हो करना है तो और फिर मेरे पास के तीन और चार यहां कैंसल हो गया तो दुनों की बीच एक का डिफरेंस होगा लेकिन पहले किसको करना तो सम संख्या और भी सम तो यहां ज्यादा है यानि माइनस वन का अंसर होगा ऑफसन नंबर की ठीक है अब पूरा जूर के भी निकाल सकते और फिर लास सवाल पर आ गए है हम लोग आज और लास सवाल है डिरेक्शन का जल्दी से बना लेंगे कि अपने आप में बहुत आसान होता है और इसके बेस पर यह तीन सवाल आपके पास है तो चलिए एक मिट का टाइम देता हूँ जल्दी से आप इसको बनाएंगे झाल में जल्दी से लिए लास सवाल करिने खाहां है यह तुिएव चर्णाशन का जल्दी आप इसके बनाएंगे झाल बोला गया मोहित स्टार्ट साइक्लिंग फ्रम पॉइंट पी एंड साइक्ल सेवन किलोमेटर तो पी के पॉइंट से साथ किलोमेटर साउथ की और गए और क्यू पर पहुंचे और टॉन्स लेफ्ट लेफ्ट का मतलब एंटी क्लॉक वाइज और यहां जा रहे थे तो लेफ्ट और लेफ्ट का मतलब अगें एंटी क्लॉक वाइज अण जा और यहां तीन किलोमेटर ही जाना है तो ध्यान रखेंगे पैंडी जैट पॉइंट गोंट जेन अगें टरन्स लेफ्ट एंड साइकल एट किलो मेटर और लेफ्ट का मतलब अगरे ने एंटी के लिए और सामने की दूरी है चार और चलना है हमें आठ यह बात ध्यान रखिएगा कि हम आठ चलना हैं यह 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 दूरी है और यह यह साथ इसके लिए है और आठ इसके लिए है ध्यान रखेंगे और चार है तो डबल आठ किलो मेटर रीचेट पॉइंट ठीक है मोहिट टेक्स राइट टरन राइट का मतलब हो गया कलॉकवाइज एंड गोस्टू किलो मेटर यह पूरा साथ था यह तीन है और दो ही चलना ह है तो यह ध्यान रखेंगे कि साथ है और तीन और दो का मतलब तीन और दो पाच दो किलो मेटर और रह जाएगा भी तो टरन डाइट टू किलो मेटर एंड रीच एट पॉइंट यू और बैंकिंग के डिरेक्शन में इंपोर्टेंट यह रेफरेंस और यह कंपरिजन की द आपके सामने यही था तो आठ किलो मेटर के बाद वह वी पर पहुंच जाता है तो आपके पास डाइगराम तो ऐसा बनेगा बहुत ईजी सा डाइगराम था चलिए भई देखें सवाल आप कि तीन सवाल है तो आसान सवाल है कोई बात ही नहीं है इस पर हमारे पास पहरा सवाल है इन विच जारेक्शन इस पॉइंट वी विथ रिस्पेक्ट टू पी और पी के रिस्पेक्ट में अगर निकालना होगा तो वी पी के रिस्पेक्ट में साउथ इस्ट और साउथ इस्ट के नाम पर ऑप्शन नमबर थी 39 है कि what is the position of point V with respect to point R V, R के respect में क्या है तो V, R के respect में R से जब V की और देखेंगे तो North और North में दूरी भी पूछी जा रही है तो पूरी दूरी मेरे पास कितनी धी, 7, 3 और 2, 5 ये दूरी मेरे पास यहां भी 2 km के साथ तो 3 और 2, 5 km North फिर बोला गया कि in which direction is point Q with respect to point T तो T के respect में T मेरे लिए यहां है और T के respect में अगर मैं Q को देखूँ तो direction की बात हो रही है T के respect में Q की direction South East और South East के लिए option number A बहुत easy सवाल, कुछ भी करना ही नहीं था इसमें I hope so, आप इस series को enjoy कर रहे होंगे banking exam में practice बहुत important है और अगर आप practice को enjoy करने लगे तो फिर आपकी सफलता कोई आपसे छीन नहीं सकता मैं अक्सर कहता हूँ कि सफलताओं को enjoy करने का मज़ा तब है कि सफलताओं को enjoy कब करेंगे यह तो बाद का समय है आप अपने steps को enjoy करने लगे तो सफलता अपने आप नजदी का जाती है और step पूछेंगे क्या तो मैं banking student को तो हमेशा कहता हूँ practice अगर आपको लगता है कि आपने आज paper लगाया आपने थोरी सी practice बढ़ा कर की है और आप उसको enjoy करेंगा और fact यह भी है जिस दिन आपने बहतर practice की आपके अंदर एक enjoyment आती है और वो feeling पस आप किसी दिन कर के देखिए उसका कोई सब्द में बया नहीं किया जा सकता आज आप इन series के साथ ऐसी practice की feeling ले रहे होंगे आप बहतर practice कर रहे होंगे क्योंकि अकेले practice करने में कई बार बहुत सारी चीज़ें आती है series आपको एक वजह देती है यह जो series आप जिसको previous year series कह रहे है आपको practice की ऐसी एक वजह देती है और आप उस series को enjoy कर रहे होंगे अगर आप series को enjoy कर रहे हैं तो comment box में अपना प्यार लिख सकते हैं मैं उसे पढ़ूँगा क्योंकि जैसे आपकी practice आपको enjoyment देती है आपका प्यार मुझे भी boost up देता है इस series को बनाने के लिए जो energy है वो आपके प्यार से आएगी तो आपके उस प्यार के इंतिजार में रहूँगा यह series यूँ ही चारी है मिलते हैं अगले वीडियो में आज के लितना ही बाई बाई